बसकार दोस्तों सब्सक्राइब को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबेक है कोई सजेसिंग है तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर पता हिए अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुर यही नमबर है हमारे सिर्फ जहां पर कॉल या वाट्चब कर सकते हैं इस्टाग्राम पर जरूर्व कर लिए लिएकए इस्टेडी फॉर्स दिसेंबर और आज की डेट में हम लोग 21st दिसेंबर के इच अतने भी इंपॉर्टेंट कारंट अफेस बनते हैं उनको स्टार्ट करने वाले हैं और अब हम यह देखते हैं कि आज की इंपॉर्टेंट हमारे आर्टिकल स्पांसे हैं सबसे पहले हैं स्केडियूल श्राइप्स जो की आनुसूचित जंजातियां होती हैं गोवा लिबरेशन डे जी आई टाग विंट फॉल गेंस टाग्स कस्तूरी कॉटन और फंडिंग दी एनर्जी ट्रांजिशन सबसे पहले हमारा फॉर्स्ट आर्टिकल है स्केडियूल श्राइप्स की ओपर शेडियूल ट्राइप्स में क्या होता है जिसमें अभी रिसेंट्ली न्यूस क्या है न्यूस कुछ ऐसे है कि लोकसभा ने जो है वो एक बिल पास क कि जो हट्टी ट्राइप्स हैं हट्टी या हट्टी ट्राइप्स कहां की है जो कि हिमाचल प्रदेश की है उनको यहां पर शेडियूल ट्राइप के लिस्ट में शामिल करने का यहां पर फर्मान जागी कर दिया गया है तो हिमाचल प्रदेश की जो हट्टी ट्राइप्स है ये हट्टी tribes community है जो कि पूरे उस region में रहती है और इनका नाम भी हट्टी कुछ ऐसा ही पड़ा है कि ये सारी वो जो है ये हट हाट जो छोटे शहरों में हाट होती है वहाँ पर ये जो है ये लोग वहाँ के रहने वाले हैं जो की बुनाई कड़ाई पॉटन की बुनाई जो कि गिरी और टोन नदी के आसपास का रीजन है गिरी और टोन क्या ये दोनों ही यमुना की ट्रिब्यूट रीज है ठीक है तो इस तरीके से यहाँ पर है और ये सब हट्टी में आसपास जो है वो लोग रहते हैं खुमबली जैसे आपको पतना खाप पंचायत आप में पड़ा हुआ है यसे खाप पंचाथ हर्याना में चलती है ऐसी खुमली जो है वो हट्टी ट्राइब्स के लोगों के हैड होते हैं अगर मैं बात करूँ कि यह जो हमारी स्केडियूल ट्राइब्स है वो आपका पूरा 8.6% है 2011 के सेंसस के हिसाब से साथ ही साथ जो इतनी इतन पॉइंट 3% और कुछ रहती है जो है अर्बनियास में शेडियूल ट्राइब्स जो है बिल्कुल हमारे constitution में उनको जगा दी गई है क्यों क्योंकि ऐसा देखने को मिला है कि बही जो जितने भी यह लोग है हमारे जो संविधान के निर्माता हैं उन्हें यहीं बोला था कि देश में ऐसे कोई कुछ एरिया है जहां पर जवित क्रिशी और कुछ अधारबूत सुविधाओं की वहां पर उपलगदी नहीं है वो पिछड़े पन में है आते हैं तो उनको पिछड़े पन से मुक्त कराने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें जो है उनके लिए किन लोगों को कह सकते हैं जनजाति मतलब जनजातियों के परिभाशा हमारे पास नहीं है लेकिन अनुसोचित जनजाति का यह मतलब होता है ऐसी जनजातियां जिनने सविधान के 342 का जो आर्टिकल है उनके रूप में स्विकार किया गया है ठीक है तो अनुसोचित जनजा add करना है list delete करना है वो parlement कर सकता है तो यह आपको याद रखना है कि जो adding और deleting का काम होता है वो parlement यहाँ पर कर सकती है ठीक है यह exam में question आती है ठीक है भई तो article 342 342 में यही बात लिखी है उनकी list लिखी हुई और इसमें हम add और delete वगेरा कर सकते हैं कौन कर सकता है parlement करती है हमारा जो फिफ्ट schedule है सबने पड़ा है फिफ्ट schedule है वो इसी के बारे में बात करता है जिसमें जो हमारे इनको control करने के लिए जो एक बनाई भी जाती है TAC TAC क्या होती है ट्राइबल एडवाईजरी गवर्णर महाँ पर बनाता है particular tribe के लिए उनके लिए specially एक अलग से tribal advisory council बनाई जाती है साथी साथ six schedule में जो है ATMM की trick से आप याद रख सकते हो ATMM यह चारों के लिए six schedule में लिखा हो और यहाँ पर क्या बनाई जाती है ADC आप दो trick से याद कर सकते हैं एक तो आप यह ATMM याद रख सकते हैं दूसरा एक trick और है वो है थोड़ी अजीब सी है वो M.A.T.M. मातम तो आपकी इच्छा है आप कैसे वीज़ को याद रख सकते हैं चेक है तो इस तरीके से आपको यह नाम सारे याद रखने है यहाँ पर इन चार एरिया के बारे में लिखा हुआ है कौन से चार एरिया है असाम, मिखालिया, तुर्परा, मिजुरा इन चारों एरिया में क्या बनाई जाती है ADC ADC क्या होता है Autonomous District Council जैसे मैं बात करूँ आसाम में आसाम में एक सबसे बड़ा ट्राइबल गूरुप रहता है बोडू एक रहता है कार भी आइंग बलों तो इनके लिए अलग से क्या बनाई गई है यहाँ पर एक डिस्ट्रिक कांसल बनाई गई है ऐसे ही में घालिय वे रहते हैं गारो खासी जहनतिया त्रिपरा में त्रिपरा के नाम से ही है मिजरम में जो है वो मीजो के नाम से है यह जो लोग है न इनहीं के लिए specific rule बनाते हैं जिसे गारो डिस्ट्रिक कांसल गारो पीपल के वेलफेर के लिए उनके भलाई के लिए काम देने का रहे हैं ठीक है तो ऐसे बढ़ अब क्या है schedule tribes वो हमें नहीं बता वो constitution में लिखा नहीं है लेकिन हम यह कह सकते हैं कि जो है schedule tribes वो होते हैं जो अभी पिछड़े हुए हैं जिनका जो शेक्षिक आर्थिक तौर पे भगौलिक तौर पे वह ऐसे चीज़े हैं जो बाकी समुदाव से थोड़ा सा पिछड़े हुए हैं उन्हें हम कहते हैं schedule tribe जैसे हट्टी हट्टी जनजाती के बारे में क्या पढ़ेंगे यह गिरी रीजन में रहते हैं हिमाशल प्रदेश के जिनका जो है जो है जो है जो है में रहते हैं और इनका नाम जो है वहाँ पर यह सब चीज़े उगाते हैं वहाँ पर जो है उस एरिया में सब जी फसल मास उन इन सब बेचती सब वहाँ पर जो है वो लोग बेचते हैं और बहुत समय से वह यह इस चीज़ के डिमांड कर रही है इनकी अच्छी कासी population है श इनके इडिमान कोड़ी भी और जतने भी हमारे जितने भी यह. आर जन जाती है इनके लिए बहुत सारे सरकार्न योजना ही निकाले जैसे प्रधान मंत्री बन धन योजना बनों के लिए इनके लिए अलग से ट्राइबल schools बनाने के लिए योजना है और ऐसे ही एक और योजना है Trifid very famous Trifid यह भी इसमें इसी के लिए बनाए गई है तो यह सारी जो है किसके लिए काम किया कि इनहीं के लिए ऐसे ही इनके लिए एक और स्कीम भी चल रही है अभी तक वह है stand up India scheme. Stand up का मतलब क्या है यहां पर stand up मतलब startup के लिए बिसी के लिए वसे scheme का नाव stand up है लेकिन यह क्या काम करती है start ups जो होते है SCST women के लिए यह काम करती है यह UPSC ने 2016 में पूछा भी था इसका objective ही SCST और women के जो entrepreneurs नार्ज है उनको support करना है चेक है और इसके अंदर जो loan है वो यहां पर जो SID भी है वो यहां पर स्टीस के लिए loan भी provide करती है clear हो गया सब को यहां तब तो यह आपका पूरा एक को याद रुखे का इसमें इस सवाल आपसे किये जा सकते हैं सारे के सारे चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स आर्टिकल वेरी वेरी इंपोर्टन वेरी वेरी इंट्रस्टिंग आर्टिकल यह है गोवा क्या था सबसे पहले क्या पॉर्टीवन में अंडर कर लिया था बिखोलिम कॉंफ्लिट के तहट पॉर्टिक्यूज और मराच्छा के बीच में एक ठ्रीटी साइन होती है जिसके तहट जो गोवा है पॉर्टिक्यूज के पास चला चाता है चेक है तो आजादी के बाद जब सब कुछ हो रही थी तो इंडिया ने बोला कि भई अब सब जा रहे हैं तो आप भी जाएं लेकिन पॉर्टिक्यूज ने गोवा को छोड़ने से इंकार कर दिगा अब गोवा तो हमारा ही हिस्सा है हमें तो गोवा को अपने अंडर करना पड़ेगा न वो चाहे मना करें लेकिन हमें तो यह चीज़ करने पड़ेगी कि अपने अंडर तो हमने लेना पड़ेगा तो फाइनली यहां पर पॉर्टिक्यूज जो है उन्होंने ऐसा नहीं कि सिर्फ गोवा को अपने अंडर लिया था उन्होंने दमन को उन्होंने दियू को दमन और दियू अलग-अलग गेरिया है अब कंबाइन हुने हैं उन्होंने दादर और नागर हवेली को और एक आइ पर ठैनय।ूझ जो यह नि लेंड हां कहां पर है यह एक इंडिवा आइसलान जो है यह करनाट का के पास पड़ता है यह वह थे कि वह हम लोगों ने जो़ोग हो chaotic नहीं चूड़ के जाने ले हुआ है हम लोगों के तो फड़ियो हैं शोने बिटिश की गवर्मेंट ने बिटिश की गवर्मेंट तो चली गई अब इंडिया की गवर्मेंट ने यहां पर जो है वो चीज को सेंस करा कि अब हमें यहां पर जो है चाहिए वापस चाहिए हम जो हमारा गोवा है वो हमें वापस चाहिए तो दादर नागर हवेली तो military यहाँ पर 19 December 1961 को एक operation पर फॉर्म करती जिसका नाम है operation विजय operation विजय यह कारगिल दिवस वाला ही है मदब कारगिल वाला भी operation विजय है यह भी operation विजय है दोन लेकिन दोनों वाला भी ठेक है सो यहाँ पर जो गोवा है उसको यहाँ पर 18 और 19 December को यहाँ पर पूरी fight होती है operation विजय होता है हमारी इंडिन आर्मी यहाँ पर fight करती है और गोवा को within 36 hours कितने घंटों में सिर्फ और सिरफ 36 घंटों में यहाँ पर अपना बना लेते हैं operation विजय ताकि हम लोग यहाँ पर गोवा को free करा सके 14 December 1961 तक इंडिया की forces बेल गाओं वापी उना के अंदर attack करने को तयार हो जाती है और सारी की सारी हमारी हाँ पर तीनों हमारी जो forces हैं तीनों ने इसके अंदर participate किया था बहुत सारे operations परफॉर्म हुए और फाइनली 18 और जन्रल थे जो इंडिया में रह रही थे जिनका नाम था Manuel Antinu Silva वो यहाँ पर surrender कर देते हैं ठीक है ना surrender यहाँ पर कर देते हैं और यहाँ पर गर्मेंट जो है हमारी 1962 में ही यहाँ पर 12th Amendment Act की तरह पास करके जो है उस समय यूनियन टेरिट्री बनाती है गोवा बाद में स्टेट बनता है 1987 यह चीज याद रखेगा ठीक है अभी यह यूनियन टेरिट्री है तो यह आप याद रखेगा और उसके बाद गोवा में जो फोरएँ गोवा को हम मर्ज कर देते हैं महराश्ट्रा के साथ लेकिन वहां पर क्या कर आया जाता है यह वो तो अपना मान रहे थे कि हमारा ही है यह सर्व लेकिन ऐसा नहीं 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 दिया था ऐसा होने नहीं दे लिए थी भारत सरका जो कि बिल्कुल सही भी था लेकिन जो जब लडाई खतम हुई थी तो इंडिया और पॉचिगूस के रिलेशन बिल्कुल खराब हो गए कितने ही सालों तक दोनों के बीश में आपस बात्चीत भी बंद रही थी देरे देरे बाद में जो है वो बात्चीत वापस से शुरू हुई थी पर उसका इंडिया और पॉचिगूस के बीश में रिलेशन बिल्कुल खतम हो गए तो उसके बाद फाइनली जो है गोवा दम समझ के बात को तो यह है नाइंटीन दिसेंबर को हम इसलिए मनाते हैं गोवा लिबरेशन डे हमने गोवा को आजाद करवाया था ठीक है लेकिन जो वो लोग है पॉचिगूस वो इसको बोलते हैं कि यह गलत तरीके से उन्होंने हत्या है ऐसा उनका कहना है तो यह आप या सो साल तक था इतने जादा सालों तक ठीक है ना तो इसलिए यह सारी चीज़ है और आक्चली मैं इसको पूरा जो जो जोश दिया था ना पूरे बढ़ाना शुरू किया था वो ते राम मनोहर लोगिया उन्होंने बहुत जादा लोगों में जोश बहा था इसके अंदर इस सारी चीज़опас चीज़ह थी गोवा की बारे में आपको मैं बता दू जो गोवा है उसकी इंतर फार साथ595 यहां फार आता है ते स्पाइसिस के लिए यह वहीं है जो पॉट्री यूज है वो लिया था यहापर और भी सारी चीज़े फिर होती गए यह तक क्लियर हो गया यह गोवा की थोड़ी सी जोग्रिफी के बारे में बता रही है अच्छा गोवा की लैंगुज के आफिशर यह आपको पता सबसे हाइस पॉइंट है इसका सबसे हाइसों गोड लिख लीजेगा इसको गोवा का हाइसट पॉइंट मेजर इंपॉर्टन रिवर आपको जुवारी और मंडो भी याद रखनी है और भी है पर वो तुन्हें इंपॉर्टनट नगी ए ठीक है और यहाँपर एक ही नाशन century यह सब हैं so यह आपको important facts याद रखने हैं Goa के बारे मैं आपको सारे important facts बता दिये और यह Goa का important facts आपसे जो prelims का exam जो होगा ना उस type के questions में आपसे put up किया जा सकता है ठीक है prelims जैसे exam में there is a high chance कि इस type पर आपसे को question put up किया जा सकती है am I clear to you all चलिए third article की तरफ वढ़ते हैं GI tax के लिए बहुत नियूज में चल रहे हैं क्योंकि recently केरिला के पांच जी अग्रिकल्चर प्रॉडक्ट को GI जी इटाग दिया गया है पहले तहुम उनके नाम देख ले दे फिर मैं आपको जी आई टाग के बारे में पूरा explain करते हूं पूरा इस से बहर आपसे कुछ नहीं पूछेगा जतना मैं बता रही हूं ना आज गोआ के बारे में बताया जी आई इस से बार नहीं पूछेग किस किसको मिला है अट्टापडी ओट्टुकुमा अवरा थुवरा यह नाम आप पढ़ सकते हैं की प्रणंसियेशन थोड़ी से डिफिकल्ट भी है कंथानलूर कोड़ूंगलूर यह सब आपके इंग्लिश मेनिंग भी लिखें बीम्स रेड ग्राम सिसेम गार्लिक मतलब लस इसते हैं जी आइटाप क्या होता है मैं आपको एक सिंपल से एक्जांपल देखें अभी मैं आपको बोलू रजगुल्दा रशुगुल्दा तो आपके दिमाग में रशुगुल्दा से किस की पिच्चर बनेगी कैलकटा की है न हो सकता है बिकनेर और ग्रोवर स्वीट की भी बने और आपके दिमाग में ज्यादतर जो यहीं दिमाग में आएगा कि अच्छा हां यह तो बहां का है कैलकटा का बेस्ट बेंगौल का अगर मैं आपको बोलू मश्रूम या फिर मैं आपको बोलू केसर केसर सुनके किस की विच्चर बनती है कश्मीर की है न वही है ज जी आई टैक एक जगा के पहचान बन जाता है ठीक है यह एक बहुत गौलिक संकेतक है जो उन उत्पादों को प्रदान किया जाता है जो एक विशिष्ट वहां ही पर ही उसकी उत्पत्ती होती है और उसकी विशेश गुणबत्ता है वहां की जिसके आधार को उसको वहां क ही माना जाता है मान के चलते हैं कि यह उस रगा से ही जो है वहां से ही उत्पत्ती उसकी वहीं से भी है उसकी क्वालिटीज और उसकी ऐसे जो वहीं पर ही मिलती है यह चीज तो ओरिजिनल है वह प्रॉड़क्त वहां का यह कोई भी टाइप की चीज हो सकते है यह कोई खान ड्रिंक हो सकती है, हैंडी क्राफ्ट हो सकता है, को इंडस्ट्रियल प्रॉडक्ट हो सकता है, ठीक है, तो अभी तक हमारे बहुत जाधा GI टैक्स दिये जा चुके है, साड़े 400 से भी जाधा दिये जा चुके हैं, जिसमें से सबसे जाधा कहां के हैं, करनाटका के, सबसे आपने नोट में मिनिस्ट्री औफ कॉमर्स इंडस्ट्री को प्रोवाइट करती है और इस साल के बाद इनकी वैलेडिटी खतम हो जाती है कुछ ऐसे प्रॉडक्ट जिनको जी आई टाक्स मिला हुआ है जैसे कि केरला में है ये अट्टा पैडी अट्ट्ट। कॉम्बु अवारा ये बीर्ग्रॉज धाएक होते हैं जिसमें आपको वाइलिट कलर की बीर्ग्राव होते हैं और इसमें प्रोटीन, कार्वो हाइड़ोड, स्पाइबर, कैल्टियम, मिगनेशन, जादा होता है. तो यह आपको याद रखने हैं सारी चीज़े. ओना केट्टू, एला, सीसेम, यह एक तेल है, तरीके का ओईल है. यह तेल के भी अलग से लाब हैं, जिसमें आप क्या है? यह हमारे जो free radical होते हैं, वो उनसे यह लड़ते हैं, ताकि हमारी body जो है, वो diseases से अपने आपको बचा सकी. हमारी diseases से अपने आपको बचाने के लिए होता है, यह जो बेसिकली heart patients के लिए सबसे ज़्यादा इस्तिमाल किया जाता है, तब उनके लिए अच्छा है सबसे, फिर है garlic, लसन, इडू की एरिया में उगता है वहां के, जो की sugar, cancer, cholesterol, heart disease, इन सबसे बचाने में मदद करता है, infection की भी अच्छी मातरा है, ऐसे ही snap melon, food ककडी, यह क्या है, यह भी condogalur area में, एर्ना कुलम में होता है, juice की form में आता है, summer में यह सबसे ज़्यादा इसको गाया जाता है, vitamin C इसमें बहुत ज़्यादा amount में होता है, इसमें calcium, magnesium, fiber और fat यह सारी चीज़े देखने को बेंगे, त है, अब रिसेंटली बिहार में मिथिला मखानों को भी मिला था, सुना होगा इसके बारे में, यह GI tax हम क्यों देते हैं, GI tax जो है, यह WTO, World Trade Organization के कहने पर दिये जाते हैं, उनसे ही हमने यहाँ पर एक agreement sign किया है, trips का, उसके तहत हम यह GI tax देते हैं, बहुत सारे चीज़ों को GI GI tax दिया जाता है, दस सालों के लिए, दुबारा से भी आप यह ले सकते हैं, ठीक है, आपको फाइल करनी बढ़ती है, application फिर आपको यहाँ पर मिलता है, सबसे पहला GI tax किसको मिला था हमारे भारत में, दार्जलिंग की चाय को, अब जैसे मैं आपको बोलू आपको चाय पी चीक है, यह सब क्या है, आपको इनके बारे में पता है, यह सारे GI tax हैं, चीक है, आलू को मिला हुआ है, शाही लीची को मिला हुआ है, बिहार की, शाही लीची को मिला है, नांगो को मिला हुआ है, मधु बनी पेंटिंग को मिला हुआ है, तो यह सब कुछ important places हैं, चीक है न चले नेक्स टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं नेक्स टॉपिक का विंड़ व्यवड टाक्स होता है इहां पर अध प्रतियाशत कर आता है कच्छे तेल की उत्पादन कहों सरकार ने उसको यहां पर खतम करते हैं जो यहां पर चीज क्या है यह ग्लोबल जो आउयल के प्राइसे हैं वो यहां पे कम हो गए है फ्रीक है इसलिए जो aviation के अंदर जो फ्यूल लगता है तर्बाइं फ्यूल जो engine को चलाने के लिए फ्यूल लगता है वह यहां पर अभी जो है अभी reduce कर दिया है four four thousand nine hundred पर टन जो है वह यहां पर reduce कर दिया जा है पांच लीटर से उसको हटा के डेड़ लीटर पर पे कर दिया गया है और एक्सपोर्ट जो होता है यहां पर इसका पूरे इसका जो एक्सपोर्ट होता है डीजल का उसको भी यहां पर रिडियूस कर दिया गया पांच रुपे पर लीटर कर दिया गया पहले आठ रुपे हुआ पर चीक है असी पर बैरल मार्क पे चल रहा है अभी तो तो इसको जो है सरकार ने काफी जादा यहां पर कम किया तो विंडफॉल गेंट टैक्स और प्रत्याशत लाब कर होता क्या है यह यह होता है इसको कई बाइस इस नाम से जाना जाता है विंडफॉल गेंट अब हिंदी इंगलिश दोनों म होता है जो भी एक्स्ट्रा प्रॉफिट होता है उसको हम कहते हैं विंट्फॉल गेंड टैक्स चीक है तो क्या होता ना जब भी कोई प्रॉडट्ट का प्राइज है वो एकदम से बढ़ने लगता है किसी भी बजार में किसी भी उत्पात की जो कीमत होती हो अचानक से बढ़ गया उसकी प्रॉड़क्शन बढ़ गई उसकी डिमांड बढ़ गई ठीक है ना तो इसके लिए हम कहते हैं इसको हमें टैक्स लगाते हैं तो गर्मन को उससे फायदा हो जाते है वर्मन को कई बार जो है उस चीज़ से थोड़ा समत पर अच्छा खासा फायदा हो जाता है चीज़े ना और ब्लैक मनी यहां पर कम होने लगती है तो इसी को हम क्या कहते हैं विंद्फॉल गेंस टाक्स विंद्फॉल गेंस टाक्स जो है बेसिकली यहां पर एक मार्किट में जो है अगर कोई भी प्रोड्यूसर्थ हैं उनको यहां पर टाक्स पे करना पड़ता है जो यह जितनी में चीज़ें हैं यहां पर सरकार झोमिकों एक इस चीज में काफी मिलता है तो सरकार को इसे अलक से बेनिफट दिया जाता बिक्तायं और इसको हम कहते हैं वङ्दॉल है मरदे हमारे 5th article की तरफ कस्तूरी cotton ये भी बहुत निउस में हैً कस्तूरी cotton क्या चीज है यह भारत की premium cotton है खुद की यह हमारा खुद का logo भी आया है वस्तूरी cotton का एक हमारा हुज का brand यहां पर तयार हो费 boa है इसको इसको टेक्स पोरिल जो है हमारी और कॉर्टन को ऑपरेशन ओफ इंडिया ने दोनों नहीं यहां पर साइन करा है कि हम अब जो भी कॉर्टन का सीजन आने वाला है खारिफ सीजन उसमें हम कस्तूरी ब्रैंड को और प्रमोट करने वाले हैं कॉर्टन जो कपास है भारत में वो उश्नकटी बंदिय और उपोश्नकटी बंदिय फसल में यहां पर उगाई जाती है जिसको उगाने के लिए करीब 210 ठंड मुक्त दिनों की आविशक्ता होती है यह यूपीएसी का पूछावा क्वेशन है लाइट रेंफॉल चाहिए होती है जो कपास की खेती है वो सींचत परिस्थितियों में की जा सकती है साथी साथ इसको जो है उगाने के लिए अच्छी खासी आपको संशाइन जो है उसकी भी जरूरत होती है यह हमारा खुद का लोगो है जो मैं आपको कस्तोरी कॉटन बता रहे हूँ यह इंडिया को खु अच्छी जल निकासी वाली मिट्टी जो होनी चाहिए और अगर उसके लिए सबसे जादा बेस्ट जो कॉटन होती है वो काली मिट्टी होती है काली मिट्टी अगर होगी तो वह जादा बेटर होती है अच्छे तरीके से उगाने के लिए तो आप यह सब याद रखेगा इसको भी आप लिख लीजिए कॉटन जो है वो काफी जादा हम भार के देशों में भी जो है वो एक्सपोर्ट करते हैं हम लोग सबस्यादा बांगला देश चाइना ताइवान वियतनाम पाकिस्तान इंडोनेशिया थाइलैंड यहां सब लेते सबसे जादा जो है वो बांगला देश और चाइना है जो की सबसे जादा पूरे भार से लेते भी है और सबसे जादा भारत में कौन उगाता है कौटन को महराश्च्रा गुजरा तेलंगाना और राजस्था और वर्ल्ड में सबसादा कौन उगाता है इंडिया चाइना और यूएस से हमारी भारत की कौटन को कस्तूरी कौटन बोला जाता है और यह जो लोगो है यह अभी डिसाइट किया गया है यह अच्छली अभी क को हम लोग यहाँ पर यह स्पेशली मनाते हैं और यह 2020 में कस्तूरी कौटन आ गई थी अभी नहीं आ यह कस्तूरी कौटन पहले से ही आ चुकी है अब इसमें तो यह कि आप थोड़ा सा और इसमें और नहीं नहीं इनिशेटिव स्टार्ट किये गए है नहीं चीज़े बना और कौटन के रिसर्च इंस्टिटूट बने होई महाराश्ट्रा में क्यों कि वहां पर इसके रिसर्च इंस्टिटूट जी बने हुए हैं नागपुर में हैं एक शरसा में हार्याना में ठीक है न यह सब याद रखेगा अब क्या होता है कि अगर आपने ऐसे ब्रैंड का तो इसमें कोई और क्या कडिया है तो यह सब चीज़े हम जान सकते हैं आप इस सब चीज़ों को जान करके ब्रांडिंग मिल गी ना आपको एक ट्रस्ट बन जाता है उसके उपर है ना मानते हो ना इस चीज़ को तो वह यह ए ईयो चीज और आब सोच जोगे कि यह टेक्स प्रोकिल क्या चीज है टेक्स प्रोकिल जो है बेसिकली ये कॉटन से जूड़ी हुई एक्सपोर्ट करने के लिए कलग से कमिशन बनाई गई है 1954 में ही बना दी गए थी जो कॉटन को एक्सपोर्ट करने का काम देखते है पूरे इंडिया में cotton को हमें कैसे export करना ही उसको देखते हैं यह दिल्ली के ही बारा खंबा रोड जो दिल्ली वे ही area है महीं पर इसके headquarters भी बना हुआ है इसको याद रखेगा यह पूरा एक्सपोर्ट का काम देखते हैं और cotton cooperation of India यह भी पूरा ministry of textile के अंदर सारा देखते है policies बनाना MSP decide करना हर चीज़े देखते हैं इसके headquarters मैं आपको बताई दिये नवी में तो यह सब याद रखेगा यह कुछ basic basic facts हैं जो आपसे पूछे जा सकत हैं और जो भी बताएं उसमें से कई question तो UPSC already पूछ भी चुकी है छोटे छोटे topics के ओपर कहां कब कैसे बनाएगा इसके headquarters कहां पे हैं ऐसे सब छोटे-छोटे सवाल तो already आपसे भी पूछे भी जा चुके हैं जो मैंने आपको cover कराया आपको प्रीवेश से रिफ्यूवि energy transition यहां पर जो है इंडिया का G20 की जो presidency है को 27 के 27 इजिप्ट श्रमल शेक में हुआ था अब G20 जो है इंडिया समाल रहा है तो यहां पर जो है वो जो पंडिंग दी ट्रांजीशन है वो यह कह रहा है कि इंडिया के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी जो है वो अध्यक होने के नाते पोड की बैदक से सीख लेनी चाहिए यहां पर आपको पता है कि भाई इतनी जादा अभी जितने भी विकास्टल और विक्सित देश हैं उनक इसने भी कारबन एमिशन्स होते हैं वो तो यही जो डेवलप्ड कंट्रीज है वो करती है चीक है और यूएन इसके ओपर तैयारी भी कर रहा है यूएन एपी यहां पर कि भाई अगर हमने जो पूरा हमारा कारबन है उसके एमिशन्स को हमने नहीं रोका तो हमें आगे आन की भरपाई कर सके फंडिंग यहां पर लेकर के आएं हमें फॉजल फ्यूथ वगरा जिवाश इंधन की कमी और जलवाई के लिए हमें नहीं नहीं चीज़ें यहां पर करने पड़ेंगी ठीक है और हर कंट्री को कुछ ना कुछ यहां पर स्टैप लेने पड़ेंगी इसन चीजे हैं बहुत हैं अब इसको भरपाई की जाएगी लेकिन इसके उसके जाएगी क्या क्या उसने स्टैप रहेंगे कैसी एकाणिवीज रहेंगी कुछ भी डिसाइड नहीं किया गया है ठीक है यह सब चीजें हैं अभी पर वही है कि इंडिया ने जो है यहां पर ड वें पूर सब्सक्राइब इस पुच्छा जा रहा रहा है कि परिवर्टन हो रही इसके अंदर आपक्या पहल में क्या-किया चीज़े कर रही हैं काफी नए नए तरीके के सवाल जो है वह इंडिया से भी हांप पूछ जा रहे ठीक है तो यह है energy transition transition का मतलब होता है change करना हमें जो है negative impact देखने को मिल रहे हैं तो हमें उसके अंदर नए नए steps लेकर के उसको change करना होगा तो energy transition जो है basically यह एक ऐसा ही index है जिसमें इंडिया के rank जो है 87 IT करी तो इसमें सरकार जो है वो यह चाहती है कि हर एक को यहाँ पर ऐसे resources दिये जाए zero net zero हमें क्या लेकर क्या आने है carbon के emissions को zero करना है उसके लिए क्या तयारी चल रही है उसकी के बारे में सवाल किये जा जा राइट चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के questions की तरफ हमारे आज के question में सबसे पहले है कंहरी केव कंहरी केव काफी न्यूज में रहती है अब हम यह पढ़ते हैं कि यह कंहरी केव के बारे में important चीज़े क्या है कंहरी केव संजे गांधी नाश्रपार्क मुंबई में situated है बिल्कुल सही चीज लिखे बोरी बली है इनका दूसरा नाम मैं आपको बता देती हूं क कंहरी केव का दूसरा नाम है कानहागिरी और क्रिश्नगिरी क्रिश्नगिरी मांटेंज भी है कराकोरम मांटेंज को क्रिश्नगिरी भी कहते हैं क्रिश्न मतलब ब्लैक इसका बैसिकली यह जो है इनको कहा जाता है ब्लैक मांटेंज बुद्धिसम से है इनके जो जुडाव बनाए गए है बिल्कुत सही लिखा हुए इसमें बहुत सारी जगह आपको बुद्ध और बौधी सत्वा की यहां पर इमेजिस देखने को मिलेंगी तो कहने रिकेफ बिल्कुत सारी इन्फॉमेशन लिखी है यहां पर चैत्ते और विहार दोनों का देखने को मिलेगा छीक है इंडिया में जो तीन फेसद हैं तीनों आपको देखने को मिलेंगे बुद्धिजम के हिनियान महायान और वज्रियान सुने हुए सब लोगों ने यह चीज़ तो हिनियान महायान और वज्रियान यह तीनों ही आपको जो है बुद्धिजम के हाँ देखने को मिले और जब मॉन्सुन का समय आता था इन केवस को जो है वो as a shelter की तरह भी इस्तिमाल किया जाता था जो विहार है विहार मतलब क्या होता है prayer hall जहां पर सब पूजा करते थे यहां पर सारी meditation की जाती थी वो भी बहुत सारी देखने को मिले करीब करीब 109 जो बिख की तरह इस्तिमाल किया था था वहां के लोग जो है आपर आके learn करते थे चीजों को ठीक है ना यह सब याद रखिएगा तो और जो अभी जो elephanta caves हैंगे थी महराश्टा में ही है Mumbai में यह जो elephanta caves है इन ही के जैसी बनती है clear हुआ तो इसमें सारी information सही लिखी हुई है see is the correct answer last question देखेंगे सूरे किरन exercise होती है किसके साथ होती है नेपाल के साथ होती है सूरे किरन exercise हम नेपाल के साथ करते है और अभी इसका जो exercise है वो अभी शुरू हो चुकी है इसका सोलवा सत्र जो है संसकरन शुरू हो चुका है कहां पर हुआ है यह स्टार्ट हुआ है नेपाल आर का जराम हुआ था यह exercise सबसे पहली बार 2014 में शुरुवात की गई थी और इसे पहले वाली इंडिया में हो थी ऐसा ही होता है एक बार इंडिया एक बार नेपार पिशली वाली जो हुई थी उत्राखंड पिथोरा गड़ में हुई थी इस बार वाली यहां हुई तो इसी तरी कि एक्सेसाइजेस हैं आपको याद रखने हैं एक्जाम में आपसे इनसे question put up किया जा सकता है ठीक है ऐसे जतनी बे एक्सेसाइजेस नियूस में रहेंगी वह आपको बताती रहूंगी या फिर उससे जोड़ावा कोई ना कोई question लेक्या होंगी ताकि आपको easy हो जाए या हुआ है जाए